Hello everyone, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ। आप Tauras, अगर आप Earth Signs से हो तो आपके लिए वीक ये Monthly horoscope है, ठीक है। आपकी Tauras Virgo Capricorn साइंस, आप, आपको पता है आप Earth Signs से हो तो आपके लिए ये रीडिंग है, ठीक है। सो, देख लेते हैं आपके लिए ये वीक कैसा रहेगा। मैंने एक कलेक्टिव रीडिंग कर रखी है, मींस लाइक कलेक्टिव नहीं, ऑप्शनल वाइज कर रखी है रीडिंग पहले, ठीक है। अगर आपको लगे uh, वो आपको वो देखनी है, अगर आपसे ये रेजोनेट नहीं होती है तो वो देख सकते हो आप, ठीक है। लाइक आपके डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग की हुई है थ्री पाइल्स में, one to ten, ten to twenty, twenty to thirty ऐसे, ठीक है। सो, अगर आपको वो देखनी है तो वो देख सकते हो आप। एंड ऑल्सो it's ये Earth Signs के लिए है रीडिंग। Tauras Virgo Capricorn, अगर आपका sun moon rising and north node में कहीं से भी आता है तो आपके लिए ये रीडिंग है। Like sun Taurus Virgo Capricorn means वृषभ, कन्या और मकर राशि। अगर आपको हिंदी में पता है तो मैं त-, इसलिए बता रही हूँ। सो देख लेते हैं आपके लिए टैरो से क्या आ रहा है गाइस, ठीक है। आपके लिए क्या आ रहा है इस मंथ, आप ये मंथ आपके लिए क्या Blessings लेकर आ रहा है, कौन कौन से बिग इवेंट्स होने वाले हैं इसमें आपके लिए, क्या क्या सरप्राइजेस हैं आपके लिए इस मंथ में, ठीक है। सो, देख लेते हैं। So guys keep it's a general reading also, so keep an open mind, हर किसी से रेजोनेट नहीं होगी। सो, जितना भी आपसे रेजोनेट होती है उतना ही ले, बाकी को जाने दें, ठीक है। सो, देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। ओह, फोर ऑफ स्वॉर्ड्स, ओके। आप अभी अपना हीलिंग प्रोसेस के ऊपर वर्क कर रहे हो गाइस, मुझे ऐसा लग रहा है हीलिंग प्रोसेस चल रहा है आपका अभी। लाइक इस मंथ में हीलिंग प्रोसेस चलेगा आपका। पेशेंस रख के आपको रेस्ट करने के लिए कहा जा रहा है, जहां तक मुझे लग रहा है। So bottom of the deck guys, three of cups, celebration की एनर्जी है, हैप्पीनेस की एनर्जी है। लाइक आपको, मुझे, मेरे हिसाब से आपको आपका हीलिंग प्रोसेस चलेगा जिसमें आपको कहा जा रहा है आपकी तरफ बहुत सारे सेलिब्रेशंस भेजे जा रहे हैं, सो that आपको, अ, ये चीज़ें ज़्यादा दिख ना पाए, मीन्स आपकी हीलिंग हो पाए अच्छे से। अगर आप किसी हार्ट ब्रेक से उभर के आए हो या फिर कोई भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही थी, कैरियर वाइज, फाइनेंसिस आपके, ठीक है, कोई भी फैमिली इशू चल रहा था, कोई भी आपकी स्टडी के वाइज आपके इश्यूज चल रहे थे, आप अच्छा नहीं फील कर रहे थे गाइस, तो आपके लिए सेलिब्रेशन आ रहा है इस मंथ में। और देख लेते हैं क्या आ रहा है आपके लिए। Wow, six of wands guys, नीचे से सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, मीन्स आपके लिए विक्ट्री आ रही है। कोई भी चीज़ में देखते हैं क्या आता है आपके लिए कार्ड्स में जो मैंने निकाले, वही मैंने कहा ना फाइनेंशियल इश्यूज जो भी थे आपके, उसकी वजह से आपको टेंशन वगैरह थी, ठीक है। आप किसी का जो कोई आपका या फिर कब एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, आप उसकी वजह से बहुत ज़्यादा अच्छा फील नहीं कर रहे थे, तो आपको हीलिंग चलेगी इस मंथ में आपके लिए, ठीक है। हीलिंग प्रोसेस चलेगा आपका। सो, देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। फर्स्ट कार्ड में क्या है, emperor. Okay, emperor card is here. Okay, big potential. Wow, second major arcana magician card and third one is wow guys. Okay, मैंने कहा कोई मनी रिलेटेड इश्यूज आपकी अगर चल रहे हैं, कोई आपको, वाओ गाइस सी दिस, पहले एम्परर आया, फिर मैजिशियन आया, फिर देन एस ऑफ पेंटिकल्स के बाद सीधा किंग ऑफ पेंटिकल्स। जो पेंटिकल्स यहाँ है वही पेंटिकल्स यहाँ पे भी है। Wow, the high priestess. Okay, मेरे मुंह से एम्प्रेस निकला, सो शायद एम्प्रेस की एनर्जी आपके बीच में हो। Okay, five of cups. Okay, मैंने कहा ना आपका हीलिंग प्रोसेस चलेगा। आपकी लाइफ में जो भी कुछ चल रहा था, लाइक uh, आप किसी चीज़ से सैड थे, आपको लग रहा था आपसे कोई प्यार नहीं करता, ठीक है, लाइक कुछ भी आपको अगर किसी भी चीज़ से सैडनेस फील हो रही थी, ठीक है, तो वो आपकी सैडनेस इस मंथ में ख़त्म हो जाएगी। अगर आपकी लाइफ में मनी रिलेटेड इश्यूज चल रहे थे, मेरे हिसाब से आप बहुत, यहाँ से दो कार्ड्स आ चुके हैं मैनिफेस्टेशन के। आपकी इंट्यूशन बहुत अच्छी वर्क करेगी इस मंथ में। इंट्यूशन पावर्स आपकी हाई हो रही हैं गाइस, बहुत ज़्यादा। इन्फिनिटी का साइन है मुझे दिख रहा मैजिशियन के ऊपर, तो उनके हेड के ऊपर मैजिशियन के इन्फिनिटी का साइन है। लाइक like, इसका मीनिंग होता है आपकी जो भी एनर्जीज हैं, जो भी अभी अनस्टेबल थी, इम्बैलेंस थी, आपकी यिन एंड यांग एनर्जीज, वो आपकी स्टेबल हो जाएंगी, लाइक वो बैलेंस हो जाएंगी, ठीक है। तभी आपकी तरफ मनी आ रही है। अगर आप अपनी एनर्जीज को बैलेंस कर लोगे, अपनी यिन एंड यांग एनर्जीज को, आपकी जो, तो आपकी तरफ जो भी आपके रुके हुए काम थे वो बनने स्टार्ट हो जाएंगे। आपसे जो भी किसी ने सीक्रेट रखे हुए थे वो आपकी तरफ ओपन हो जाएंगे, ठीक है। आपकी ये भी इंट्यूशन का ही कार्ड है गाइस, माइंड का ही कार्ड है। आपका माइंड स्टेबल रहेगा इस मंथ में, सो that आप, या फिर कोई ना कोई आप ना सैडनेस आएगी कोई ना कोई, बट आपको उसको साइड पे रखकर आपको मैनिफेस्ट करते रहना है, ठीक है। आपको, आपको पता होना चाहिए कि आप एम्परर हो। लाइक अगर आपकी यंग एनर्जीज बहुत ज़्यादा आपकी एक्टिवेट है, लाइक आप लाइक बॉयज़ की तरह फॉर एग्जांपल लगा लीजिए आपके बीच में मैस्कुलाइन एनर्जीज बहुत ज़्यादा है, आप हर वर्क हार्ड वर्क के साथ करते हो, मतलब आपको लगता है कि हार्ड वर्क से ही सब कुछ मिलेगा आपको, तो ये बहुत अच्छी एनर्जीज हैं आपकी गाइस, ठीक है। आपको यही सोचना है आगे भी, लाइक हार्ड वर्क से सभी कुछ मिल सकता है, ठीक है, उससे बिना तो कुछ भी नहीं मिलता। सो फोर ऑफ स्वॉर्ड्स है, आपकी हीलिंग प्रोसेस चलेगा इस, जो भी ये मंथ है नवंबर, अपना नवंबर मंथ है। एंड हाई प्रीस्टेस है, आपकी इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा हाई रहेगी गाइस, इंट्यूशन पावर आपकी हाई रहेगी। आपके पास सारे टूल्स है गाइस, अगर आपको कोई वर्क करना है, अपने कैरियर के ऊपर वर्क करना है, आपके पास सब कुछ है, आपको बस उसको लाइक उसके ऊपर फोकस करके उसको लाइक आगे बढ़ाना है काम को, ठीक है। uh, आपको उसको फुल मीन्स फॉर एग्जांपल आपको अगर कोई स्टडी करनी है, आपके पास बुक्स हैं गाइस, आपके पास बुक्स हैं, आपको बस उनको रीड करके एग्ज़ाम देना है। लाइक रीड करोगे तभी तो एग्ज़ाम दे पाओगे ना, उसके अलावा तो आप कुछ भी नहीं लिख पाओगे एग्ज़ाम में, है ना, ठीक है ना। सो, ये काम आपको करना पड़ेगा। एंड ऑल्सो गाइज आपकी तरफ बहुत सारी Blessings आ रही हैं, आपकी पेंटिकल्स की एनर्जीज यहाँ पे आ गई है, किंग ऑफ पेंटिकल्स है, ऑल्सो एस ऑफ पेंटिकल्स है, आप Earth sign आ ही चुका है यहाँ पे। पाइसिस आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, पाइसिस साइन मतलब सीक्रेटिव होता है, लॉस का थोड़ा सा होता है, ठीक है। अगर आपको कुछ लॉस भी हो सकता है इस मंथ में थोड़ा सा, लाइक अगर नेगेटिव वे में देखें आप, क्योंकि सैड हो बहुत दिख रहे लाइक, है ना, तो बट सेलिब्रेशन आएगा मेरे हिसाब से। शादी वगैरह आ सकती है आपकी लाइफ में ये मंथ में, शादियां वगैरह बहुत आ सकती हैं, बट तो आप उसकी वजह से रेस्ट करोगे, ठीक है। किंग ऑफ पेंटिकल्स आपके पर्सन अपने वर्क करियर के ऊपर फोकस करें, अगर आपके लव कैरियर लव रिलेशनशिप की ओर बात करें, वो अपने कैरियर के ऊपर फोकस करें, उनको पता है कि मैं स्टेबल uh, बनूंगा तभी आपकी तरफ आ पाऊंगा, तभी आपको कुछ ना कुछ ऑफर कर पाऊंगा, कमिटमेंट दे पाऊंगा, ठीक है। वो आप मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो आपके पर्सन भी। एंड ऑल्सो यहाँ पे अगर आपके फादर का देखें, आपके फादर एरीज साइन के हो सकते हैं, लाइक एरीज, जेमिनाई या पाइसिस साइन हो सकता है उनका, ठीक है। आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं ये साइंस। एंड आपके फादर रिलेटेड जो भी इश्यूज चल रहे थे वो सब ठीक हो जाएंगे, ठीक है। आपके फादर से अगर आपकी नहीं बनती है तो वो भी ठीक हो जाएगा, आपकी उनसे I think नहीं बन रही है, बट आप अपने वर्क करियर के ऊपर फोकस करोगे तो बहुत अच्छी बेनिफिट्स बेनिफिट्स मिल सकते हैं आपको इस मंथ में। आपकी तरफ अबंडेंस अट्रैक्ट होगी, लाइक यहाँ पे भी दिख रहा है, ठीक है। सो यहाँ से हम देख लेते हैं, सिक्स कार्ड्स देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है।
एंड ऑल्सो गाइज आप बताना मुझे आपको ऐसे आ, हर मंथ की जोडियक साइंस ऐसे ही चाहिए, मीन्स मैं फोर वीडियोस लेकर आऊँगी, ठीक है। लाइक uh, ये Tauras Virgo Capricorn की है, Cancer Scorpio Pisces water signs लेकर आऊँगी, air signs and also fire signs की भी रीडिंग आ जाएगी। क्या पता मैं कल ही आ, डाल दूँ दो, आज दो डाल दूँ, ठीक है, ऐसे हो सकता है। रेस्ट एंड रिजर्वेशन गाइस, मैंने यहाँ पे कहा आपको हीलिंग प्रोसेस चलेगा इस वीक में, इस मंथ में आपका। सो, आपके लिए 19 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, एज हो सकती है, टेंथ मंथ इंपॉर्टेंट हो सकता है, जनवरी इंपॉर्टेंट हो सकता है, सितंबर मंथ इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। सो, आपको रेस्ट एंड रिजुविनेट करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। रेस्ट करिए एंड थोड़ा सा अपनी लाइफ में सेलिब्रेशन को लाइए, ठीक है। यहाँ से देख लेते हैं। First chakra archangel Michael, 35 age हो सकती है आपकी या आपके पर्सन की, ठीक है। आप आर्कएंजल माइकल आपको अपनी Blessings दे रहे हैं इस मंथ में। वो बता रहे हैं कि अपने आप को स्ट्रेंथ, आप, मैं आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। आप आगे बढ़ते रहिए। सो आपको ज़रूरत नहीं है ज़्यादा कोई टेंशन लेने की। जो भी आप सैड हो उसके बीच में आपको आर्कएंजल माइकल को पुकार सकते हो आप, ठीक है। उनको कहिए कि मुझे स्ट्रेंथ दो, मुझे आगे बढ़ने के लिए, मूव ऑन करने, एक्शन आ गया गाइस, मूव ऑन का ही कार्ड है ये, ठीक है। एट, एट नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। या आप और आपके पर्सन ट्विन फ्लेम एनर्जीज में हो सकते हो, ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में हो सकते हो आप गाइस, बिकॉज यहाँ पे दो अलग अलग एनर्जीज हैं, आप दोनों की कास्ट भी अलग हो सकती है, ठीक है। सो एक्शन कार्ड है, आपको एक्शन लेने के लिए कहा जा रहा है, जो भी आप काम कर रहे हो उसको करते रहिए, ठीक है। एंड उस अगर कोई काम आपका रुका हुआ था आप उसकी और एक्शन लेना स्टार्ट कर दीजिए। वुमन होल्डिंग अ हार्ट, ये अगर ये आपकी एनर्जीज है तो आप इस मंथ में बहुत ज़्यादा लविंग केयरिंग एनर्जीज में रहोगे, लबी डबी, ठीक है। आपकी और पीपल्स अट्रैक्ट होंगे बहुत ज़्यादा, लाइक आपने अपना हार्ट अपने हाथों में पकड़ रखा है, लाइक आपको पता है कि आपको किसी को ये हार्ट नहीं देना है, जो इसको डिजर्व करता है वही, वही उसी को दोगे आप, ठीक है। यहाँ से मुझे बटरफ्लाई दिख रही है, आपका ट्रांसफॉर्मेटिव पीरियड भी चल रहा है, या फिर आप ट्रांसफॉर्मेशन से बाहर आ चुके हो, जैसे बटरफ्लाई फफूंद से निकल के बाहर आती है, कितना दर्द सहना पड़ता है उसको, तो वैसे ही आप बाहर आ रहे हो, ठीक है। आप हार्ट अपना पकड़ के, अभी किसी ने अगर आपको हर्ट किया है इन द पास्ट, आप उससे मूव ऑन करोगे, लेट गो कर दोगे उसको, ठीक है। एंड अपने हार्ट को अब सेफ करके रखोगे, मीन्स आप उसको किसी को नहीं दोगे। फोर्टी फोर नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपकी एज हो सकती है। एट यहाँ से भी आ गया, एट यहाँ से भी आ गया, एट यहाँ से भी। गाइज आपकी तरफ अबंडेंस आ रही है। एट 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 नंबर अगर आपको दिखे तो वो अबंडेंस को अट्रैक्ट कर रहे हो आप, ठीक है। एट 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 नंबर।
यहाँ से guys man holding, oh my god, woman holding heart and man holding heart, guys couple is coming here. So आपके डिवाइन काउंटर पार्ट आपके साथ है, वो आपके बारे में सोच रहे हैं, उन्होंने अपना हार्ट अप, आपके लिए रखा है और आपने अपना हार्ट उनके लिए रखा है। लाइक दोनों ही एक दूसरे के लिए ही बैठे हो, ठीक है। आप भी उनकी तरफ देख रहे हो, आप तो वो पता नहीं कहाँ देख रहे हैं, उनको आपको तरफ देखना चाहिए। <laughs> सो, देख लीजिएगा, ठीक है। देखो दोनों आ चुके हैं, 44 एंड 45 नंबर एक दूसरे के साथ साथ ही हैं। यहाँ से भी मैंने कहा ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में हो सकते हो आप, ठीक है। सो आर्कएंजल माइकल आपके साथ है, अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप उनको मेडिटेशन के थ्रू बुला सकते हो, उनसे प्रे कर सकते हो कि मेरी जो भी मेरी जर्नी है उसमें मेरी हेल्प कीजिए। सेक्सुअल एबिलिटीज़ भी आप या फिर आप दोनों बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हो गए इस इस मंथ में, आपके बीच में सेक्सुअली बहुत ज़्यादा बातें हो सकती हैं, ठीक है, सेक्सुअल टॉक वगैरह, ठीक है। द वर्ड कार्ड आ चुका है, इलेवन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइस, आपका लाइफ पाथ नंबर हो सकता है टू एंड नाइन नंबर भी, फेब्रवरी एंड सितंबर मंथ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। एंड November मंथ तो ये चल ही रहा है, इलेवन नंबर है, ठीक है। द वर्ड कार्ड आ चुका है। सो गाइज आपके पर्सन लॉन्ग डिस्टेंस से हो सकते हैं आपसे, ठीक है, या अगर लॉन्ग डिस्टेंस नहीं तो आप किसी साइकिल में फंसे हुए हो या फिर आपके पर्सन भी, ठीक है। सो, जो भी आपकी जर्नी है आप उसको बढ़ते रहिए उसकी तरफ, ठीक है। अगर आपकी पर्स आपके साथ कोई पर्सन नहीं है, आप किसी रिलेशनशिप में नहीं हो, तो आपकी तरफ कोई पर्सन आ रहा है लॉन्ग डिस्टेंस से एंड लाइक किसी अनदर कंट्री से हो सकते हैं, किसी अनदर स्टेट से। डोर टू स्पिरिट 32 आपको आपको कहा जा रहा है कि आप रेस्ट करिए, रेस्ट एंड रेजोनेट करिए अपने आप को, हीलिंग प्रोसेस चलेगा आपका। आप गॉड से भी प्रे कर सकते हो, ठीक है। आप इस मंथ में आपको आपकी लाइफ में बहुत सारे आपको लाइक आपको बहुत सारी क्या मिलते आपको मिल सकते हैं, मीन्स आपको डोर टू स्पिरिट, आपको प्रे करने के आपको रास्ते मिल सकते हैं, लाइक बहुत सारे भजन वगैरह कह सकते हैं, लाइक किसी के घर में, ठीक है, कीर्तन वगैरह हो सकता है आपके वहाँ पे। सो आपको बहुत सारे मौके मिल सकते हैं, ठीक है। सॉरी गाइस, कभी-कभी अटक जाता है इंसान। लाइक uh, यहाँ से देख लेते हैं आपकी तरफ कौन सी Blessings आ रही हैं गाइस, कौन सी Blessings आप अट्रैक्ट कर रहे हो इस मंथ में, कौन सी Blessings आप अट्रैक्ट कर रहे हो इस मंथ में। ये मेरे हैंडमेड्स कार्ड्स हैं, सो देख लेते हैं कौन सी Blessings आप अट्रैक्ट कर रहे हो।
So guys you already know the answer. Guys अगर आप कुछ क्वेश्चन पुट कर रहे थे कि दीदी ये बोल दे, तो आपको पता है, ऑलरेडी पता है कि आंसर क्या है उस क्वेश्चन का। जो भी आपके माइंड में चल रहा है उसका आंसर यस है एंड आपको पता है। अगर आपको पता है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। एंड गाइज मुझे अभी 1441 नंबर दिखा, सो आप गूगल पे सर्च करना एंड 4041 क्या होता है। आई एम सॉरी गाइज, आपको कोई पर्सन सॉरी बोलने वाले हैं। अगर आपको किसी ने हर्ट किया है, यहाँ कोई भी हो सकता है, आपके फादर हो सकते हैं, कोई भी आपको सॉरी फील कर सकते हैं। अगर आपको नहीं भी बोलेंगे वो अपने हार्ट से सॉरी फील कर सकते हैं, ठीक है, आपके लिए। सो और देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेज आ रहे हैं, एंजल्स आप क्या बताना चाहते हैं। बर्थडे गिफ्ट्स गाइज, अगर आपका बर्थडे इस मंथ में तो आपको बर्थडे गिफ्ट्स रिसीव होने वाले हैं बहुत सारे, ठीक है। आपकी तरफ बहुत सारे गिफ्ट्स आ रहे। ओशियन टाइड्स गाइज, जैसे ओशियन में ऐसे ऐसे तरंगे होती हैं ना, ऐसे तरंगे आती हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे ऐसे। सो आपकी तरफ लाइक आपका माइंड अगर स्टेबल नहीं था तो आपको उसको स्टेबल करना पड़ेगा, ठीक है। आपकी तरफ मैसेजेस लॉन्ग डिस्टेंस से मैंने बताया, जैसे लॉन्ग डिस्टेंस से कोई पर्सन आ सकते हैं, मैसेजेस आ सकते हैं बहुत सारे भर भर के आपको इस मंथ में। लाइक अगर आपका बर्थडे होगा तो ऑफकोर्स आपकी तरफ मैसेजेस आएंगे। गाइस मैंने ट्विन फ्लेम एनर्जीज की बात की, twin flame, twin flame guys वही आ चुका है कार्ड, ट्विन फ्लेम। आपकी लाइफ में अगर आप ट्विन, आपने ट्विन फ्लेम एनर्जीज में हो, लाइक रिलेशनशिप में चल रहा है आपका कोई ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप, आपको पता है कि वो आपके ट्विन फ्लेम है, तो यस वो आपके ट्विन फ्लेम है गाइस। एंड अगर आपकी लाइफ में कोई पर्सन नहीं है तो आपकी लाइफ में ट्विन फ्लेम आने वाले हैं। एंड ऑल्सो गाइज एक बात बता दो, बहुत सारे साइकिल्स चलेंगे आगे, हम देखते रहेंगे रीडिंग्स में, ठीक है। सो डेकोरेट योरसेल्फ गाइज, अपने टेक केयर कीजिए। रेस्ट एंड रेजोनेशन इसीलिए आया, आप अपनी लाइफ में अपने लिए वक्त निकालिए, ठीक है, अपने आप के लिए वक्त निकालिए, अपने आप को डेकोरेट करिए, ठीक है, अपने रूम को डेकोरेट कर सकते हो, ठीक है। योर सेल्फ मीन्स अपने आप के ऊपर काम करिए। अगर आपको अगर कोई काम करने की ज़रूरत है अपने आप पर, लाइक कोई भी चीज़ सीखने की ज़रूरत है, कुछ लर्न करने की, ये मंथ बहुत अच्छा है आपके लिए कुछ लर्निंग के लिए, ठीक है। सो यहाँ से क्या है, मल्टीटास्किंग गाइज, इस मंथ में आप बहुत सारे काम करने वाले हो, बहुत बिजी मंथ है आपके लिए ये। एंड ऑल्सो बहुत अच्छा मंथ भी है मनी वाइज, कैरियर वाइज आपके, ठीक है। आपकी तरफ मनी अबंडेंस आ रही है बहुत सारी, एंड मल्टीटास्किंग बहुत सारे काम होंगे। अगर शादी वगैरह होगी ऑफ कोर्स घर के काम and also house hold shows आपके, एंड लाइक अगर आप स्टडी वगैरह करते हो तो वो भी।
शादी वगैरह हो गई वो भी। सो, बहुत सारे टास्क रहेंगे आपकी लाइफ में। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो गाइस सब्सक्राइब कर देना चैनल को, लाइक कर देना वीडियो को एंड शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स जो भी आप जिनको भी गाइडेंस की ज़रूरत है। एंड ऑल्सो गाइस बताना कैसी लगी रीडिंग आपको एंड आपको ऐसी रीडिंग आगे भी चाहिए या नहीं, मीन्स आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो मुझे, जो भी एंड तक अभी ये सुन रहा है सो आप बता सकते हो मुझे। So guys thank you so much, love you, take care, stay healthy, bye.